हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका success for life YouTube channel में। जो लोग INTERVIEW दे रहे हैं पैंसठवीं का, उनके लिए मैं INTERVIEW सीरीज चला रही हूँ। जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उनको भी डिस्कस करती हूँ और कुछ नया ऐसा लगता है जो पूछे जाने वाला है उसको भी बताती हूँ। जैसे मैंने परसों बताया था जातीय जनगणना पर, और उस सुबह में बताया और वो पूछा भी गया। तो आप लोग जो न्यूज़पेपर में जो मुद्दे हैं उनको अवश्य पढ़ें, वो बहुत इम्पोर्टेंट होते हैं और उनसे प्रश्न बनते ही बनते हैं, तो आप उन पर अवश्य ध्यान दें। हम एक ऐसे स्टूडेंट का INTERVIEW डिस्कस कर रहे हैं आपसे जो RPF में है और उसके उसके ही दिए हुए ये प्रश्न हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तीस मिनट उसका INTERVIEW चला। उसने ग्रेजुएशन बीकॉम किया था। गेट पर अनुमति लेकर अंदर प्रवेश किया और बोर्ड के सदस्यों का अभिवादन किया गया। अभी अनुमति मिलने पर कुर्सी पर बैठा तो बैठने के तरीके से ही चेयरमैन ने बुलाया और पूछा कि आप सावधान की मुद्रा में क्यों बैठे हैं, आप आराम से बैठे हैं। और सावधान की मुद्रा में बैठे देखने से ही चेयरमैन समझ गए और एक सदस्य ने कहा कि आप फोर्स में हैं, तो उन्होंने कहा हाँ। तो किस फोर्स में हैं, कहाँ पोस्टिंग है, कब से कब तक आप कांस्टेबल रहे, ये उसकी जॉब से रिलेटेड प्रश्न थे। सब इंस्पेक्टर कब बने, आप बिहार में जॉब करने क्यों आना चाहते हैं जबकि आप अच्छी जगह पर जॉब कर रहे हैं, आपने ग्रेजुएशन कब किया है, स्नातक में विषय क्या था, रेलवे में RPF का क्या कार्य है। ये सब जॉब से रिलेटेड प्रश्न है। अगर आप किसी जॉब में हैं तो अपने जॉब से रिलेटेड प्रश्न तैयार कर लीजिएगा। RPF को लेकर पब्लिक में काफ़ी ख़राब छवि है। RPF यात्रियों से पैसे लेती रहती है, इस विषय में आपका क्या कहना है। आपका रिटायरमेंट कब हो रहा है, आपकी कितनी सर्विस अब बाकी है। RPF का नाम सुनकर एक बोर्ड के सदस्य के द्वारा लगभग एक मिनट तक उन्हें उनके रिश्तेदार के साथ सामान की चोरी होने को लेकर RPF के द्वारा किस प्रकार से उन्हें बैठाया गया और एवं केस भी दर्ज नहीं किया गया और उसके रिश्तेदार को छुड़वा दिया गया, तो आप भी यहाँ आकर इसी प्रकार का कार्य करेंगे क्या? ट्रेन के पीछे वाले डिब्बे में एलवी लिखा होता है, इसका क्या मतलब होता है? स्टेशन पर लगे बोर्ड में समुद्र तल से ऊंचाई लिखा होता है, उसका क्या मतलब होता है?
आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट क्या है? आशा क्या है? आशा का पुराना नाम क्या था? प्रधानमंत्री के द्वारा काफ़ी योजनाएँ चलाई जा रही हैं, किन्हीं पाँच योजनाओं के बारे में बताइए। ये क्वेश्चन कॉमन है, इसे सब लोग तैयार कर सकते हैं। प्रधानमंत्री की योजनाएँ भी तैयार कर लें पाँच छः, और जो बिहार सरकार की योजनाएँ हैं वो भी। लॉकडाउन के दौरान रेलवे द्वारा श्रमिक स्पेशल ट्रेन चलाई गई थी। अब आपने श्रमिकों को किस प्रकार सहायता दी? आप अपना कोई ऐसा कार्य बताएँ जो कार्य जनता के लिए, जनता के हित में बहुत ही अच्छा किया गया है। मान लीजिए चलती ट्रेन में किसी यात्री का सामान चोरी हो गया है और आपकी ड्यूटी उसी ट्रेन में है, तो आप क्या करेंगे? RPF के ऊपर भ्रष्टाचार के काफ़ी आरोप लगते हैं, क्या आप यहाँ भी आकर RPF की तरह भ्रष्ट कार्य को बढ़ावा देंगे? म्यांमार बोर्ड पर कौन सी पैरामिलिट्री फोर्स तैनात रहती है? बांग्लादेश बोर्ड पर कौन सी पैरामिलिट्री फोर्स तैयार रहती है? चीन के बॉर्डर पर कौन सी पैरामिलिट्री फोर्स तैयार रहती है? अकाउंट में वर्तमान समय में अकॉर्डिंग अकाउंटिंग का कौन सा वर्जन चल रहा है? आंगनबाड़ी की कार्यकर्ताओं का क्या कार्य है? यह किस स्तर पर कार्य करता है? अंतिम में एक सदस्य के द्वारा बोला गया कि आप पैरामिलिट्री फोर्स में हैं, लेकिन आपकी जानकारी फोर्स से संबंधित कम है, आपको इसकी जानकारी होनी चाहिए थी। मेरे द्वारा बांग्लादेश बॉर्डर पर कौन सी फोर्स तैनात रहती है का जवाब गलत दिया गया था। तो इस तरह से आप अपनी जॉब प्रोफ़ाइल से रिलेटेड प्रश्न तैयार कर लें, क्योंकि ये प्रश्न पूछे जा सकते हैं। और जो कॉमन क्वेश्चन है, जैसे योजनाएँ हो गई भारत सरकार की, बिहार सरकार की योजनाएँ हो गई, और जो करेंट के मुद्दे, यहाँ तक कि आपका आज INTERVIEW है तो आज के सुबह का पेपर भी आप अवश्य पढ़ के जाएँ, क्योंकि सुबह के पेपर में जो भी निकला हुआ वो पूछा जा सकता है। और अभी तो पहले जैसी भी स्थिति नहीं है कि न्यूज़पेपर मिलेगा तभी पढ़ेंगे, आप जहाँ भी हैं आपके पास मोबाइल तो है ही, आप उसमें से करंट न्यूज़ ज़रूर पढ़ के जाएँ आज की, ये इम्पोर्टेंट होती हैं। सुबह चाहें तो आधा घंटे का समाचार सुन लें, उसमें भी कुछ कुछ इम्पोर्टेंट न्यूज़ बता दी जाती है, लेकिन विविध भारती वगैरह या ऑल इंडिया रेडियो किसी का समाचार, ऐसे ही किसी चैनल का नहीं। तो आप इसे देख लीजिएगा, आपको लाभ देगा। धन्यवाद।